नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, 8 नवंबर को साल का यह चंद्र ग्रहण बहुत ही भयंकर चंद्र ग्रहण होगा, क्योंकि यह चंद्र ग्रहण दीपावली के ठीक 8 दिन बाद लग रहा है और ऐसे में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होने के कारण, सूर्य ग्रहण के बाद यह चंद्र ग्रहण लगने के कारण कई लोगों के जीवन में तूफान ला सकता है, कई प्रकार की मुश्किलों का सामना करवा सकता है। ऐसे में आप लोगों को सतर्क रहने की जरूरत होगी और खास तौर पर बच्चे, बूढ़े और गर्भवती महिलाओं को इस चंद्र ग्रहण से बचने की जरूरत रहेगी, क्योंकि यह समय इन लोगों के लिए बहुत ही भयंकर और काफी ज्यादा प्रभावशाली हो सकता है। ऐसे में चंद्र ग्रहण का सही समय, सूतक काल और आपके शहर में कब लगेगा यह चंद्र ग्रहण, इसके बारे में आपको बताएंगे। अगर आपको भी जानना है कि आपके शहर में यह ग्रहण कब लगेगा तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दें। आपको हम बताएंगे उन सभी के बारे में सारी जानकारी। और उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मित्रों, 8 नवंबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण भौगोलिक घटनाएं हैं और इसका ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। और ऐसे में ज्योतिष शास्त्र की माने तो ग्रहण का लोगों के जीवन में नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, परंतु इसमें जो होम जाप करते हैं, जो मंत्र की सिद्धियां करते हैं, उन लोगों के लिए ग्रहण बहुत ही शुभ होता है, लेकिन आम जनमानस के लिए ग्रहण बहुत ही दुष्प्रभाव को लाता है। ऐसे में 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण पड़ा था और 15 दिन के बाद ही ये दूसरा ग्रहण पड़ने जा रहा है। ऐसे में ज्योतिष शास्त्र की माने तो 15 दिन के बाद दो दे दो ग्रहण का होना शुभ नहीं होता है। ऐसे में आपको बता दें कि ग्रहण के दौरान आपको विशेष सावधानी रखने की जरूरत होगी, जिसकी वजह से आप ग्रहण के दुष्प्रभावों से बच सकते हैं और ग्रहण का कोई भी प्रभाव आप पर ना पड़े, इस बात का भी आपको ध्यान रखने की जरूरत होगी, क्योंकि वो कहते हैं ना, हर किसी को जीवन में कभी न कभी ग्रहण का सामना जरूर करना पड़ता है। ऐसे में इस ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा। तो सूतक और ग्रहण काल में पूजा करना वर्जित होता है, इसलिए इस दौरान घर में या मंदिर में पूजा न करें, बल्कि भगवान का ध्यान जरूर करें। मान्यताओं के अनुसार सूतक और ग्रहण काल के दौरान भोजन, नाश्ता, फल आदि का सेवन न करें, नहीं कुछ पेय पदार्थ लें। वहीं सूतक काल और ग्रहण काल लगने से पहले ही भोजन आदि खाद्य पदार्थों में तुलसी के पत्ते को डालकर रख देना चाहिए। मान्यता है कि खाद्य पदार्थों में तुलसी के पत्ते को डालकर रखने से उन्हें ग्रहण नहीं लगता है या ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ता है। ऐसे में ग्रहण का सही समय क्या रहेगा इसके बारे में मैं आपको बता दूं तो भारत में यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर 2022 को शाम पांच बजकर बत्तीस मिनट पर दिखाई देगा और शाम छह बजकर अठारह मिनट पर यह खत्म हो जाएगा। ऐसे में आप लोगों को विशेष सतर्क रहने की जरूरत होगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माता।